यूपी में धान की सरकारी खरीद MSP से अलग प्रती क्विंटल बढ़े कितने रुपए और कैसे बिकेगा MSP पर आपका धान अधूरा नहीं पाई ये पूरा ग्यान हम अपने दर्शकों को बता दें कि Green TV का WhatsApp नंबर बदल गया है कृशी संबंधी किसी भी सवाल का जवाब जानने के लिए अब से आप हमारे नए नंबर 95-40-3-00-00-3 पर WhatsApp के माध्यम से अपने सवाल हम तक भेज सकते हैं देश के किसानों को अपनी फसल का वाजब दाम मिले इसके लिए केंद्रवराज सरकारें अपने अपने स्तर पर प्रयासरत हैं इसी कड़ी में यूपी सरकार ने किसान के हित को ध्यान में रखते हुए धान की खरीद निती में कई बड़े फैसले लेते हुए इस पर मोहर लगा दी है हर तरफ खबरे हैं कि यूपी सरकार द्वारा धान खरीद निती में धान की कीमतों में प्रतिक इंटल 65 रुपे की बढ़ोतरी की गई है लेकिन दोस्तों ये 65 रुपे की बढ़ोतरी MSP में सिर्फ यूपी के किसान के लिए हुई है ऐसा नहीं है आपको बता दें कि केंदर सरकार ने खरीब विपड़न वर्ष 2019-20 के लिए धान की MSP में 65 रुपे की बढ़ोतरी की है और फचलों की बढ़ी हुई MSP का एलान काफी वक्त पहले हो चुगा है इसलिए आप ये बिलकुल न सोचे कि सिर्फ यूपी के किसान के लिए धान की MSP में 65 रुपे की अत्रिक्त बढ़ोतरी की गई है हाँ यूपी के किसान का धान पर प्रतिकुंटल मुनाफ़ा बढ़ा है लेकिन MSP वही है उसमें कोई बदलाब नहीं हुआ पूरी खबर जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए ग्रीन टीवी अगर पहली दफा आप देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें और वीडियो को शेर जरूर करें क्योंकि हमारा उद्देश्य अपने दर्शेकों को अधूरा ग्यान नहीं पूरी जानकारी देना है तो चलिए वापस विशय पर लोटते हैं दोस्तों केंद्र सरकार ने सामान्य धान का MSP जो खरीब विपणन वर्ष 2018-19 के लिए 1750 रुपए प्रतिकुंटल था वो बढ़ाकर खरीब विपणन वर्ष 2019-20 के लिए 1815 रु प्रतिकुंटल 1770 रुपए था उसे बढ़ाकर खरीब विपणन वर्ष 2019-20 के लिए 1835 रुपए प्रतिकुंटल कर दिया गया है इस तरहां धान के निवनतम समर्थन मूल में 65 रुपए प्रतिकुंटल का इजाफा किया गया है लेकिन सिर्फ यूपी के लिए नहीं पूरे देश के किसान के लिए वैसे धान की साफ सफाई के लिए प्रतिकुंटल 20 रुपए के ये राशी बीते वर्ष भी किसान को यहां दी गयी थी महीं प्रदेश सरकार द्वारा ये दावा भी किया गया है कि किसानों को उनकी फसल के मूले का भुकतान 72 घंटे के भीतर भीतर कर दिया जाएगा इसकी अलावा मटाईदार और कॉंट्रेक्ट फार्मर भी अपनी धान की फसल सरकारी क्रेकिंद्रों पर बेच सकेंगे और ये पहली बार हुआ है आपको बता दें कि पिछले खरीफ सीजन में राजे सरकार ने 48.25 लाख टन धान की खरीद की थी वहीं इस खरीफ सीजन में यूपी सरकार ने 50 लाख मिट्रिक टन धान की सरकारी खरीद का लक्षे रखा है खरीफ विपडन वर्ष 2019-20 के लिए यूपी में धान की सरकारी खरीद कुछ जिलों में 1 अक्टूबर 2019 से शुरू हो जाएगी जो 31 जनवरी 2020 तक चलेगी जबकि कुछ जिलों में धान की सरकारी खरीद शुरू होगी 1 नवंबर 2019 से जो 29 फरवरी 2020 तक चलेगी जिन जिलों में 1 अक्टूबर 2019 से धान की सरकारी खरीद शुरू हो रही है उनमें हैं लखनव संभाग के हरदोई, सीतापुर, लखीमपुर जनपद, और संभाग बरेली, मुरादाबाद, मेरट, सहारनपुर, आगरा, अलीगर और जांसी और जिन जिलों में 1 अक्टूबर 2019 से धान की सरकारी खरीद शुरू हो रही है उनमें हैं लखनव संभाग का लखनव, राइबरेली, उन्नाव और चित्रकूर जनपद, और संभाग कानपुर, अयोत्या, देवी पाटन, बस्ती, गोरखपुर, आजमगड, वारणसी, मिर् और प्रियागराज, हम अपने दर्शिकों को बता दें कि धान खरीद का पूरा सिस्टम ओनलाइन होगा और सरकारी क्रेक इंद्रह पर धान बेचने के लिए पहले किसानों को खादे एवं रसद विभाग उत्तर प्रदेश सरकार की वेबसाइट fcs.up.gov.in पर रजिस्ट्र कराना होगा खादे एवं रसद विभाग द्वारा सभी ब्लोकों में स्थित कार्यालयों पर सुबह 10 बजे से शाम 5 बे तक किसान अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं ओनलाइन रजिस्ट्रेशन कराने के लिए किसान अपनी भूमी के विवरण के साथ खतोनी, खाता संख संख्या, प्लॉट, खसरा संख्या, भूमी का रखबा हेक्टेर में और फसल यानि धान का रखबा वो भी हेक्टेर में और आधार काड अपने साथ जरूर ले कर जाएं इसके अलावा पास्पोर्ट साइज पोटोग्राफ और बैंक पास्बुक के फर्स्ट पेज की फोट अथन मूले का फुक्तान ओनलाइन होगा जो पब्लिक फंड मैनेजमेंट सिस्टम यानि पी एफ एमेस से 72 घंटों के भीतर सीधा किसानों के पैंक खातों में किया जाएगा किसी भी तरह की धानले बाजी से निपटने के लिए बुखता इंतजाम सरकार ने इस खरीद के लिए किये हैं जिसके तहट सभी किसानों के रजिस्ट्रेशन वेरिफाई करने के साथ साथ उनके बैंक अकाउंट भी वेरिफाई किये जाएंगे विभाग के पोर्टल को भूलेक से लिंक किया गया है जिससे किसानों के रखबे का पूरा लेखा जोखा ऑनलाइन उपलब्द हो जाएगा और फिर वही किसान अपनी फसल बेच पाएगा जो नाम रजिस्ट्रेशन, अकाउंट नमबर और खतोनी में दर्ज होगा इस तरहां जोट के आधार पर ही यहां किसान अपनी धान की फसल को बेच सकेगा बटाईदारों और कॉंट्रेक्ट फार्मर से धान की खरीद के लिए भी यहां कुछ नियम बनाए गए हैं जिसके तहत बटाईदार और कॉंट्रेक्ट फार्मर को मूल किसान से सहमती पत्र लेना होगा उसके बाद ही उसके नाम से धान की खरीद का रजिस्ट्रेशन किया जाएगा ऐसे किसान सो कुंटल धान ही बेच सकते हैं मूल किसान धान की विक्री यहां नहीं कर पाएगा तो किसान भाई सरकारी क्रेकेंद्र पर अपनी धान की फसल बेचने के लिए तुरंत रजिस्ट्रेशन कराएं और हां सभी जरूरी दस्तावेज साथ ले जाना बिल्कुल न भूलें कार्ड के माध्यम से भी आप ग्रीन टीवी को सहयोग कर सकते हैं